hanumanbeniwal ने एक बार फिर से संसद की सीढ़ियां चढ़ने में सफलता हासिल की है। hanumanbeniwal RLP के कद्दावर नेता, छात्र राजनीति से शुरुआत करने वाले नेता, चुनाव लड़ते वक्त पिता का निधन और उपचुनाव में खड़े होते हैं, नामांकन खारिज हो जाता है। hanumanbeniwal अपने दम पे विधायक बनते हैं भाजपा के टिकट पे। भाजपा से छोड़, छोड़ के अपना दम दल बनाते हैं। RLP, RLP को तीन सीटें विधानसभा में, एक लोकसभा में दिलाते हैं। उसके बाद ये सीट एक बार, एक बार एक पे रह गए वापस, एक बार फिर से लोकसभा भी hanumanbeniwal पहुंचे हैं। अब खींवसर सीट पे भी उपचुनाव होगा। क्या कारण रहे hanumanbeniwal की जीत के, इस पे आज चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। माना यह जा रहा था कि hanumanbeniwal चुनाव जो है उसमें कहीं पिछड़ रहे हैं। मुकेश भाकर, रामनिवास गावड़िया, महेंद्र चौधरी, hanumanbeniwal, कांग्रेस या लेफ्ट विंग के politics में या कांग्रेस से जुड़ी हुई politics में कौन कद्दावर होगा, बड़ा निर्णय, बड़ा मुद्दा था। कांग्रेस के पुराने नेता विजयपाल मिर्धा और हरेंद्र मिर्धा और साथ ही विजयपाल मिर्धा के पिता जिनकी मैं बात कर रहा हूं, रिचपाल मिर्धा और विजयपाल मिर्धा का कांग्रेस में चले, कांग्रेस छोड़ के भाजपा में चले जाना, इन तमाम चीजों से nagour की परिस्थितियां इतनी तेज गति से बदली कि hanumanbeniwal ने फिर politics को पार्टी के बजाय इंडिविजुअल लेवल पे एक्टिव किया, एक्टिवेट किया। hanumanbeniwal समीकरण साधने में भी सफल रहे। रामनिवास गावड़िया, मुकेश भाकर, महेंद्र चौधरी से होने वाले संभावित नुकसानों के खिलाफ इन्हें मैनेज करके भूमिका गोविंद सिंह डोटासरा की भी रही, जिन्होंने कांग्रेस के वोट को इकजाई करने की कोशिश की। hanumanbeniwal लोकसभा में पहुंचे हैं दूसरी बार, इससे पहले भी वो लोकसभा में थे और Rajasthan के मुद्दे सर्वाधिक उठाने वाले सांसदों में से एक रहे। किसान आंदोलन में वो अलग हो गए थे। hanumanbeniwal जो है वो सीधी बात करने वाले, साफ गोई से बात करने वाले रहे हैं और कहा जाता था कि nagour के आने वाले नेता hanumanbeniwal जो है वो शब्दों के चयन में ध्यान नहीं रखते, शब्द चयन में खासे ठीक नहीं हैं, लेकिन उनकी यह जो उन, उनके लेके जो शिकायत थी वो दूर कर दी रिचपाल मिर्धा ने। जिस तरीके से इस चुनाव में डायलॉग चले, hanumanbeniwal की जीत में बड़ी एक भूमिका गजेंद्र सिंह रसीदपुरा की भी मानी जाती है, राजपूत वोट बैंक की भी मानी जाती है कि किस तरीके से ये वोट बैंक मूव हुआ। jyotimirdha वो प्रभाव नहीं छोड़ पाई। हनुमान वहां nagour में क्या है कि टंग ट्विस्ट यानी कि जबान से जो डायलॉग है वो चुनाव में बड़ी भूमिका निभाते हैं। hanumanbeniwal ने आते ही डायलॉग दे दिया था कि बुआ जी के मायरो भरनो है, तो वो मायरा जो है वो भर गया है। अब jyotimirdha जिनको कांग्रेस में वो लगातार हारी 2014 और 19 का चुनाव, jyotimirdha जो कि 23 का विधानसभा चुनाव भी हारी, jyotimirdha जिनके एक डायलॉग कॉन्स्टिट्यूशन चेंज वाले को लेके भाजपा आला कमान को लोड लेना पड़ा, जेपी नड्डा उल्लेख भी करते हैं कि jyotimirdha से उन्होंने बात की और कहा कि भाई ये ठीक नहीं है, भाजपा की रीति नीति ये नहीं है। इन सब के बीच jyotimirdha अगर संसद पहुंचती तो nagour की politics अलग तरीके से अलग धुरी पे स्थापित होती, लेकिन वो नहीं पहुंच पाई। nagour की राजनीति में मिर्धा परिवार 28 साल बाद अलग तरीके से सेट होने की कोशिश में था। भाजपा की ओर से कालवी और मिर्धा का जो एक गठजोड़ था उसे करने के लिए 2023 के विधानसभा चुनाव से पहले कल्याण सिंह कालवी के पोते, लोकेन्द्र सिंह कालवी के बेटे भवानी सिंह कालवी को भी भाजपा में शामिल किया, लेकिन उनको राजनीतिक रूप से कहीं एडजस्ट नहीं किए जाने के कारण भवानी सिंह कालवी और उनका परिवार भी निष्क्रिय रहा। राजपूत वोट बैंक bjp के पक्ष में नहीं रहा, खिलाफ रहा। रूपाला वाला मामला और तमाम चीजें भाजपा के खिलाफ गई हैं। राजपूतों ने भाजपा को वोट नहीं दिया है तो गजेंद्र सिंह रसीदपुरा की तरफ गए या कांग्रेस की तरफ चले गए। उसका नुकसान सीधा-सीधा jyotimirdha को हुआ। jyotimirdha की जो टीम रही वो अटैच नहीं कर पाई खुद को लोगों से। महिलाओं में खासी लोकप्रिय रही, लेकिन hanumanbeniwal की रील्स, मीम्स, डायलॉग्स जो हैं वो खासे चर्चा का विषय बने। चुनाव के दौरान जो छिटपुट घटनाएं हुई उन्होंने तत्काल माहौल भी बदला। तो इन सब चीजों को लेके hanumanbeniwal जो है वो भारी पड़े, फायदे में रहे। भाजपा की यह सीट या एनडीए गठबंधन की यह सीट चले जाना एनडीए के लिए एक बड़ी नुकसान वाली चीज है, लेकिन hanumanbeniwal अपना ठरका और अपनी स्टाइल कायम रखने में कामयाब हुए हैं। बेनीवाल संसद में पिछली बार भी खासे प्रभावी रहे, इस बार भी लगता है मुद्दे उठेंगे और अपने तरीके से उठेंगे। चूंकि इस बार वो सत्ता के साथ नहीं है तो हो सकता है मुद्दे उठाने पे उनके खिलाफ कुछ कार्रवाइयां हो जाए, लेकिन हनुमान तो हनुमान हैं, संजीवनी के लिए पहाड़ उठा लेते हैं। ऐसे में hanumanbeniwal को लेके लगता है कि सीधे तौर पे बेनीवाल अलग तरह का परफॉर्मेंस करेंगे। hanumanbeniwal की परफॉर्मेंस जो है वो लोकसभा में चर्चा का विषय रही है। अब विधानसभा में उपचुनाव होगा खींवसर पे कांग्रेस यानी कि इंडी गठबंधन क्या RLP का ही कैंडिडेट उतारेगा, क्योंकि hanumanbeniwal अपनी शर्तों से समझौता नहीं करते। मसलन कि पहले चरण में वो इंडी गठबंधन के साथ थे, दूसरे चरण में वो बाड़मेर में अलग बयान, बाड़मेर को लेके अलग बयान दे देते हैं, उमेदाराम को लेके। तो अगर खींवसर में इंडी गठबंधन hanumanbeniwal को नहीं देगा खींवसर के विधानसभा उपचुनाव के लिए मौका, या hanumanbeniwal के किसी कैंडिडेट को मौका नहीं देगा, तो ये मान के चलिए कि यहाँ पे फिर ट्रायंगल मुकाबला होगा। तो यह चुनाव जो है अलग तरीके से लड़ा गया, कांग्रेस पूरी साथ आई, भाजपा वो नहीं कर पाई जिसे करने की उम्मीद की गई थी। S C S T vote bank की बड़ी भूमिका रही है। यह माना जा रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन बदलने वाला जो आरोप या जो बात कही गई उसको लेके jyotimirdha का सर्वाधिक नुकसान हुआ है। माहौल नहीं बन पाया, वोट प्रतिशत कम होने की वजह, क्योंकि भाजपा का जो मूल वोट बैंक है वो चुनाव में वोट करने नहीं उतरा। ये सारे कारण रहे कि jyotimirdha चुनाव नहीं जीत सकी। आपको क्या लगता है कि nagour सीट पे और क्या कारण रहे होंगे कि jyotimirdha चुनाव नहीं जीत सकी, hanumanbeniwal एक बार फिर से संसद पहुंचे? हमें कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।